मैडम क्यूरी को मैरी क्यूरी के नाम से भी जानते हैं। उनका जन्म 7 नवंबर अठारह सौ सड़सठ को पोलैंड के वार्सा शहर में हुआ था। वो रूस की रहने वाली थी। प्रसिद्ध भौतिक शास्त्री और रसायन शास्त्री थी। मैडम क्यूरी रेडियम की खोज के लिए प्रसिद्ध हैं। विज्ञान की दोनों शाखाओं, भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली वो पहली महिला हैं। उन्होंने अथक प्रयास से रेडियम सक्रिय पदार्थ का खोज किया था। मैडम क्यूरी की बड़ी बहन का नाम ब्रान्या था। उनके पिता विज्ञान के शिक्षक थे। पोलैंड के स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने के कारण उनको नौकरी से निकाल दिया गया था। मैडम क्यूरी को अपने जीवन में अनेक संकटों का सामना करना पड़ा। जब क्यूरी 11 साल की थी तब उनकी मां का स्वर्गवास हो गया। बचपन में आर्थिक तंगी के कारण वो अपनी बड़ी बहन के पास पेरिस शहर चली गई थी। उनको दूसरे घरों में गवर्नेस का कार्य भी करना पड़ा। उनके पिता की नौकरी में तनख्वाह आधी कर दी गई क्योंकि वो सरकारी तानाशाही और गलत नीतियों का विरोध कर रहे थे। गरीबी के दिनों में क्यूरी को सिर्फ ब्रेड और मक्खन खाकर गुजारा करना पड़ता था। एक गलत निवेश के कारण उनके पिता का सारा पैसा डूब गया था। हम सभी मैडम क्यूरी को रेडियम की खोज करने वाली वैज्ञानिक के तौर पर जानते हैं। रेडियम का इस्तेमाल कैंसर की दवाइयों में किया जाता है। इसके अलावा इसका प्रयोग पेंट, घड़ी की सुई, कपड़े, दवाइयों में किया जाता है। माँ के देहांत के बाद मैडम क्यूरी पढ़ाई करती रहीं। 16 वर्ष की आयु में उन्होंने बारहवीं परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया था। उनको स्वर्ण पदक दिया गया। स्कूल में सभी शिक्षक मैडम क्यूरी को बहुत पसंद करते थे क्योंकि वो पढ़ने में होशियार थी। वो सभी की प्रिय थी। वो फ्रांस में डॉक्टरेट करने वाली पहली महिला बनी। पेरिस विश्वविद्यालय में प्रोफेसर बनने वाली पहली महिला बनी। यहीं पर इनकी मुलाकात पियरे क्यूरी से हुई, जो पेरिस विश्वविद्यालय के ही भौतिक और रसायन विज्ञान के ट्रेनर थे। उन्होंने मैडम क्यूरी को अपनी लैब में अपना पार्टनर बना लिया। दोनों के बीच प्यार हो गया और मैडम क्यूरी ने पियरे क्यूरी से शादी कर ली। इस वैज्ञानिक दंपति ने अठारह सौ अंठानवे में पोलोनियम की महत्वपूर्ण खोज की। 21 दिसंबर अठारह सौ अंठानवे को क्यूरी और उनके पति ने मिलकर रेडियम की खोज की। यह खोज चिकित्सा शास्त्र के लिए और कैंसर जैसे असाध्य रोग के लिए बहुत फायदेमंद साबित हुआ। 1903 में मैडम क्यूरी ने पीएचडी पूरी कर ली। क्यूरी और उनके पति को रेडियो एक्टिविटी की खोज के लिए भौतिक विज्ञान का नोबेल पुरस्कार दिया गया। 1911 में उनको रेडियम के शुद्धिकरण के लिए रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया। विज्ञान की दोनों शाखाओं में नोबेल पुरस्कार पाने वाली वो पहली महिला हैं। विवाह के बाद क्यूरी ने दो बेटियों को जन्म दिया। बड़ी बेटी आयरिन का जन्म अठारह सौ सत्तानवे में हुआ, जबकि छोटी बेटी ईव का जन्म 1904 में हुआ। घर की जिम्मेदारियां संभालना और शोध कार्य करना आसान बात नहीं होता। 19 अप्रैल 1906 को उनके पति पियरे क्यूरी की एक सड़क दुर्घटना में मौत हो गई। मैडम क्यूरी की दोनों बेटियों को नोबेल पुरस्कार मिला। बड़ी बेटी आयरिन को 1935 में रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार मिला और छोटी बेटी ईव को 1965 में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। क्यूरी को अमेरिका में बहुत सम्मान मिला। वहाँ के राष्ट्रपति ने कहा कि रेडियम जैसे कीमती वस्तु पर क्यूरी परिवार का अधिकार होगा, पर मैडम क्यूरी ने राष्ट्रपति की बात नामंजूर कर दी। शर्त में यह लिखवा दिया कि रेडियम का इस्तेमाल किसी व्यक्ति विशेष को अमीर बनाने के लिए नहीं, बल्कि लोक कल्याण के लिए किया जाएगा। Radium is not to enrich anyone, it is an element for the people. Radium किसी को समृद्ध बनाने के लिए नहीं है, यह तत्व सभी लोगों के लिए है। यह कहना था मैडम क्यूरी का। अमेरिका के लोगों ने लैब बनाने के लिए मैडम क्यूरी को एक लाख डॉलर का चंदा भी दिया था। मैडम क्यूरी बहुत ही दयावान महिला थी। अपनी खोजों का इस्तेमाल वो सभी लोगों के फायदे के लिए करना चाहती थी। नोबेल पुरस्कार से प्राप्त धन को उन्होंने सार्वजनिक कार्यों के लिए दान कर दिया। उन्होंने बच्चों का अस्पताल बनवाने के लिए बहुत धन दान दिया। 1914 के विश्व युद्ध में पीड़ितों के लिए स्वीडन में दान दिया। युद्ध के पीड़ितों के लिए क्यूरी ने अनेक एक्सरे केंद्र खोले जो निःशुल्क थे। घायलों की सेवा के लिए उन्होंने अनेक चलते फिरते अस्पताल बनवाए। उन्होंने दो लाख से अधिक घायलों की सेवा की। फ्रांस को हमेशा प्रेम किया। अपार धन होने के बाद भी क्यूरी को कभी घमंड नहीं हुआ। उन्होंने अपनी बेटियों को पोलिश भाषा का ज्ञान दिया। कई बार बेटियों को पोलैंड भी ले गई। कहा जाता है कि क्यूरी अपनी वृद्धावस्था में स्वास्थ्य के प्रति लापरवाह हो गई थी। रोज कई घंटे शोध करने के कारण वो अत्यधिक रेडिएशन से ग्रस्त हो गई। 4 जुलाई 1934 में छियासठ की उम्र में मैडम क्यूरी का निधन हो गया। वो फ्रांस के एक अस्पताल में भर्ती थी। अपने शोध के दौरान अति रेडिएशन से ग्रस्त होने के कारण उनकी मृत्यु हो गई। उनके लिखे शोध कार्य, किताबें, यहाँ तक कि खाना बनाने की किताब भी बहुत अधिक रेडिएशन से भरी हैं। उनके सभी शोध कार्यों, हस्तलिखित किताबों को लीड के बॉक्स में सुरक्षित रखा गया है। उनके कार्यों को देखने आने वाले लोगों को मास्क पहनना होता है। चार फरवरी 1948 को मैडम क्यूरी की मृत्यु के बाद पेरिस में क्यूरी फाउंडेशन की स्थापना की गई। उनकी बड़ी बहन ब्रोनिया को डायरेक्टर बनाया गया। ऐसे महान सोच वाले व्यक्तियों का मानव समाज हमेशा के लिए ऋणी रहेगा।